hello dosto, यहाँ पर देख सकते हैं एक एरर आया हुआ है। मैं अपने लैपटॉप को स्टार्ट कर रहा हूँ तो यहाँ लिखा हुआ है pxe mof exiting pxe rom करके। तो ये एरर किस चीज़ का है और क्यों आया है, तो इसी के बारे में हम बात करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए करते हैं पॉइंट के बाद और video को करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों यहाँ पर इसका पहला सॉल्यूशन जो है, आप क्या करना है, आपके लैपटॉप को पूरी तरह से बंद कर दीजिए। बंद करने के बाद आप क्या करना है, पावर बटन को दबाना है। जैसे ही पावर बटन दबाएंगे आपको, उसके बाद आपको जाना है आपके बायोस मोड में ना। तो मेरा बायोस मोड है लेनोवो का एफ टू, तो चलिए मैं एफ टू दबाता हूँ, आपका डिलीट हो सकता है। यहाँ मैं एफ टू दबा रहा हूँ और बायोस मोड में चले जाऊँगा। जैसे ही आप बूट मेनू में पहुँचेंगे दोस्तों, यहाँ पर आपको जाना है बूट वाले ऑप्शन में, और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा P X C boot to LAN करके, वो इनेबल है, आपको डिसेबल कर देना है। या आपके लैपटॉप में लिखा होगा दोस्तों नेटवर्क बूट, तो मैंने यहाँ पर दोनों को मेंशन कर दिया है। या तो आपके लैपटॉप में लिखा होगा नेटवर्क बूट, या तो लिखा होगा P X C boot to LAN. दोनों में से जो भी ऑप्शन आपको मैं दिखा रहा होगा दोस्तों बूट मेनू में, वहाँ पर आपको इसे डिसेबल कर देना है। डिसेबल करने के बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, आपको सीधा सीधा बाहर निकलना है एग्जिट की तरफ। एग्जिट में दबाएंगे और जैसे आपने सेटिंग किया उसको एंटर दबा के सेव कर देंगे। तो ये हमारा सेव हो गया। अब मैं चालू करके देखता हूँ लैपटॉप, तो ये दोस्तों हमारा लैपटॉप जो है चालू हो गया है। बट आपका लैपटॉप अगर दोनों सेटिंग, एक ये बूट का सेटिंग करने के बाद भी चालू नहीं होता है और फिर से ये सेम वाला एरर आता है, तो आपको क्या करना है, जैसे कि देख सकते हैं ये एरर यहाँ पर मैंने मेंशन कर दिया है। अगर आपने सेव किया है सेटिंग को उसके बाद भी ये सेम एरर आ रहा है, तो अगला सेटिंग क्या होगा आपका, तो वो भी देख लेते हैं। तो आपको इसके लिए क्या करना है, फिर से आपको अपने बूट मेनू में जाना है। ये देख सकते हैं यहाँ बूट मेनू है, ये यहाँ पर बायोस मेनू के बूट मेनू गए, यहाँ पर बूट मोड लिखा हुआ है, तो ये लेगेसी सपोर्ट है, इसे हम यू एफ आई कर देंगे। यू एफ आई कर दिया मैंने, और फिर से आपको क्या करना है, एग्जिट करके सेव कर देना है, जैसे आपने पहले किया था ना। ये एग्जिट पे किया और एंटर दबा के हम इसे यहाँ पर सेव कर देंगे। ये सेव कर दिया तो भी आपका लैपटॉप चालू हो जाएगा। अब दोनों सेटिंग में से आपका लैपटॉप कैसे चालू होता है और एरर नहीं आता है, वो आप डिसाइड करके कमेंट करके हमें बता सकते हैं ना। तो दोस्तों आज के video में इतना था। I hope आपको video pasand आया होगा। अगर video pasand आया तो प्लीज़ video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और video को शेयर कीजिए। और किसी प्रकार का डाउट हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। और दोस्तों आपका प्यार बनाए रखने के लिए बहुत बहुत thank you. आपके सपोर्ट की वजह से ही आज पाँच सौ सब्सक्राइबर मैं क्रॉस कर चुका हूँ और आपकी दुआ रहेगी तो और भी आगे बढ़ जाएंगे। तो thank you so much, अपना ख्याल रखिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट video पे।